Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे sabudana ki kheer। ये बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो आप इसे व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। टेस्टी इतनी होती है कि आप इसे बिना व्रत के भी बनाकर खाएँगे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस खीर को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध ले लिया है, इसे गर्म होने रख दिया है। ये फ्रिज का रखा हुआ दूध है, आप यहाँ पर ताज़ा दूध भी ले सकते हैं। जैसा भी दूध आपके पास है उसी दूध से आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये साबूदाना लिए हैं, इन्हें मैंने दो घंटे तक पानी में भिगो कर रख दिया था और आप देख सकते हैं कि ये कितने सॉफ्ट हो गए हैं। इस तरह से आप इसे दबाकर देखेंगे, एकदम से दाना अच्छे से दब जाएगा। साबूदाने को पानी में भिगो कर रखने से ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। इसी वजह से ये खीर बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाती है। बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता और बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए, अब दूध में अच्छा सा उबाल आ गया है। अब हम इसमें ये साबूदाना डाल देंगे। और ये मैंने आधा कटोरी साबूदाना लिया था, जिसे पानी में भिगोने के बाद ये अच्छे से फूल गया है और ये पूरा एक कटोरी हो गया है। अब इसे अच्छे से चलाएँगे, जिससे ये तले में चिपके ना। ये देखिए, इसमें अच्छे से उबाल आ गया है और आप देख सकते हैं कि साबूदाना ऊपर तैरने लगे हैं और ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगे हैं। एकदम अच्छे से साबूदाना पका हुआ है। इसे पकते हुए आठ से दस मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी आप यहाँ पर कम या ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। जितना भी मीठा आप पसंद करते हैं उस हिसाब से इसमें चीनी डाल सकते हैं। और चीनी डालने के बाद इसे थोड़ी देर और पकने देंगे। तीन चार मिनट के लिए हमने इसे और पकने दिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे इलायची का पाउडर। मैंने यहाँ पर तीन इलायची के दानों को कूट कर इसमें डाल दिया है। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है और इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाता है। अब हम यहाँ पर डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो मैंने एक चम्मच देसी घी लिया है और थोड़े से बादाम और काजू को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। घी में रोस्ट करने से इनका टेस्ट और बढ़ जाता है। आप चाहें तो इन्हें ऐसे ही डाल सकते हैं। आप यहाँ पर अपनी पसंद के कुछ और ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर काजू और बादाम ही लिए हैं। और अब ये अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। मैंने यहाँ थोड़े से किशमिश डाल दिए हैं। रोस्ट किए हुए काजू और बादाम भी इसमें डाल देंगे और अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
दो मिनट के लिए हम इसे और पका लेंगे, जिससे किशमिश अच्छे से फूल जाएगी। और ये देखिए, खीर हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अभी आपको ये थोड़ी पतली लग रही होगी, लेकिन जब ये ठंडी होगी तो एकदम से गाढ़ी हो जाएगी और बहुत ही बढ़िया हमारी खीर बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए, खीर हमारी ठंडी हो चुकी है और काफ़ी गाढ़ी हो गई है। अगर आप इसे फ्रिज में रखकर खाएँगे तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और व्रत के लिए ये बहुत ही बढ़िया है। आप इसे ज़रूर बनाकर देखें, बहुत ही पसंद आएगी आपको। इसकी गार्निश के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स बचा के रखे थे, इन्हें हम ऊपर से डाल देंगे, जिससे ये देखने में थोड़ी और अच्छी लगेगी। तो आप भी इसे अपने घर पर ट्राई ज़रूर कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर कर लेना, जिससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपी का आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।